हेलो फ्रेंड्स, तो आज हम पढ़ने वाले हैं signalling system in railways. Railway में signals कौन से कौन से प्रोवाइड किए जाते हैं एंड उनका क्या फंक्शन होता है, ठीक है। तो जो सिग्नल हम प्रोवाइड करते हैं, मतलब उसके प्रॉपर ऑपरेशन को, उसको ऑपरेट करने के लिए और उसकी जो प्रोसेस होती है उसे बोलते हैं सिग्नलिंग। हम देखते हैं कि सिग्नलिंग क्या होती है, व्हाट इज़ सिग्नलिंग। तो सिग्नलिंग एक प्रोसेस है, एक प्रोसेस है जिस जिसमें कि क्या होता है, सिस्टम एंड डिवाइसेस होती हैं जो कि ट्रेन को प्रॉपर इफ़िशिएंट ऑपरेट करने के लिए प्रोवाइड की जाती है, है ना, जिससे कि हम मैक्सिमम उसका यूज़ कर पाएँ, पैसेंजर्स की सेफ्टी, स्टाफ की सेफ्टी और जो हमारा रोलिंग ट्रैक है, लोकोमोटिव है, उसकी सेफ्टी के लिए सिग्नलिंग सिस्टम यूज़ किया जाता है। जैसे कि हमारे यहाँ पे जो जैसे रोड्स होते हैं, Railways होता है, रोड रोडवे होता है, हाईवे होता है, वहाँ पे क्या होता है, ट्रैफिक होता है। तो उस ट्रैफिक को प्रॉपर मैनेज करने के लिए वहाँ पे भी signals होते हैं, है ना, राउंड अबाउट्स होते हैं। तो ट्रैक, अब जो हमारा रेलवे ट्रैक होता है वहाँ पे भी ट्रैफिक होता है, नंबर ऑफ़ ट्रेन्स आती है एक ही ट्रैक पे, टाइमिंग डिफरेंट होता है, स्पीड डिफरेंट होती है। तो उन चीज़ों को मैनेज करने के लिए हमें रेलवे ट्रैक में भी signals लगाने हैं। लोको पायलट जो होता है उसको भी पता होना चाहिए कि कितनी डिस्टेंस के बाद जो है स्टेशन आने वाला है, या फिर कौन सी ट्रेन आ रही है, आगे से कोई हमारा लूप लाइन है क्या, कौन से पाथ पे जाना है, ये सारी प्रोसेस के लिए सिग्नलिंग। तो यहाँ पे जो पहले ट्रेन सिस्टम स्टार्ट हुआ था, पहले कुछ ओल्ड सिस्टम्स यूज़ किए जाते थे signals देने के लिए, और अभी कुछ एडवांस आ चुके हैं क्योंकि टेक्नोलॉजी इम्प्रूव हुई है, तो बहुत सारे ऐसे ऑटोमेटिक एडवांस वर्जन्स यूज़ किए जाते हैं। तो वही हम देखेंगे कि क्या क्या होता है। तो देखते हैं हमारे यहाँ पे जो ज़रूरत क्यों पड़ी है ना, जो नीड है सिग्नलिंग की, जो नीड है वो क्यों, तो अलग अलग उसका है। तो हमने यहाँ पे शॉर्ट टर्म किया है, जैसे कि फैसिलिटीज़ प्रोवाइड करने के लिए, to provide efficient movement of trains, trains का प्रॉपर मूवमेंट होता रहे इसलिए हमें सिग्नल प्रोवाइड करना है। सेफ़ एंड इफ़िशिएंट वहाँ पे शंटिंग ऑपरेशन हो सके, ठीक है। यहाँ पे देखिए शंटिंग ऑपरेशन का मतलब ये होता है कि जब ट्रैक किसी पर्टिकुलर स्ट्रेच को, जो हमारा रेलवे ट्रैक होता है उसके किसी पर्टिकुलर स्ट्रेच को आप क्या कर रहे हैं, चेक कर रहे हैं, इन्वेस्टिगेशन कर रहे हैं उसका, है ना, चेक कर रहे हैं कि कहीं पे कोई डैमेज तो नहीं है, लूज तो नहीं हो गया, बलास्ट वगैरह। तो ये शंटिंग ऑपरेशन होता है उस ट्रैक को चेक करने का। तो वहाँ पे हम सेफ़ और इफ़िशिएंट कर सके, क्योंकि तो उस स्ट्रेच को यदि हम कर रहे हैं, वहाँ पे शंटिंग कर रहे हैं, तो हमें उस स्ट्रेच को क्या करना पड़ेगा, वहाँ पे ट्रेन के जो ट्रैफिक हो उसको रोकना पड़ेगा, स्टॉप करना पड़ेगा कुछ टाइम के लिए। तो भी जो signals रहेंगे उस ट्रैक के, तो वहाँ पे वो उस ट्रैक को नहीं आने देंगे, ठीक है, उस ट्रेन को नहीं आने देंगे। फिर यूटिलिटी ऑफ ट्रैक, जो भी हमारा ट्रैक है उसकी मैक्सिमम हम उसको यूज़ कर पाएँ, तो तो भी signals प्रोवाइड करना है हमें। फिर जो हमारी ट्रेन आ रही है, तो ये मान के चलो कि या तो सेम ट्रैक पे कोई ट्रेन्स आ रही है, या फिर एक साथ अप्रोच कर रही है वो एक स्टेशन पे, क्रॉस कर रही है एक दूसरे को, तो उस टाइम पे भी हमें signals प्रोवाइड करना है।
फिर types of signals में आता है कि इनका क्लासिफिकेशन कैसे होगा। तो अलग-अलग बेसिस पे इनका क्लासिफिकेशन होता है। हमने यहाँ पे चार टाइप के देखे और भी डिस्टिंक्ट तरीके से इनको क्लासीफाई किया जा सकता है। तो फर्स्ट होता है ऑपरेटिंग कैरेक्टरिस्टिक्स के बेसिस पे, second is functional characteristic, third loco locational characteristics and special characteristics. हम वन बाय वन सभी को देखेंगे। सबसे पहले आता है ऑपरेशनल कैरेक्टरिस्टिक्स, मतलब उसको ऑपरेट करने की जो प्रोसेस होगी उसके बेसिस पे यदि इसको क्लासीफाई किया जाए तो वो होते हैं तीन टाइप के। सबसे पहला होता है डेटोनेटिंग, सेकंड होता है हैंड एंड थर्ड होता है फिक्स्ड। ठीक है, नाम से ही समझ में आ रहा है डेटोनेटिंग में हम एक्सप्लोजिव का यूज़ कर रहे हैं। हैंड signals में क्या होता है कि कोई मैनुअल ऑपरेशन हो रहा है वहाँ पे, ठीक है, मैनुअली उसको ऑपरेट कर रहा है टाइम टू टाइम। फिर फोर्थ थर्ड जो हो गया हमारा फिक्स्ड। फिक्स्ड में क्या होगा कि आपने एक लगा दिया वहाँ पे, उस पर्टिकुलर पॉइंट पे लगा दिया उस सिग्नल को, अब मैनुअली वहाँ पे आपको जाने की ज़रूरत नहीं है, आप ऑटोमेटिक एक कैबिन में बैठ के दूर से ऑफिस से उसको ऑपरेट कर सकते हो। ठीक है, तो एक तरह से ऑटोमेटिक भी हो सकता है वो, आप उसमें टाइमिंग्स वगैरह सेट करके, तो ये फिक्स्ड सिग्नल में वो आ जाएगा। इसमें फिर हम इसका देखते हैं डेटोनेटिंग में क्या होता है। तो डेटोनेटिंग में जो होता है कि एक एक्सप्लोजिव मटेरियल हम यूज़ करते हैं जिसका कि साउंड बहुत ज़्यादा लाउड होता है, और उससे क्या होता है कि ट्रेन का जो ऑपरेटर होता है, जो लोकोमोटिव जो ड्राइवर उसमें बैठा होता है, उसको पता चल जाता है कि हाँ हमारा यहाँ पे डेस्टिनेशन आने वाली है या फिर कोई स्टेशन आने वाला है या फिर कोई जंक्शन है यहाँ पे, तो ऐसे वहाँ पे उसको पता चल जाता था। तो डेटोनेटिंग हम यूज़ करते हैं क्यों? डेटोनेटिंग यूज़ करना इसलिए है क्योंकि जब बहुत ज़्यादा क्लाउडी हो या फॉगी वेदर होगा वहाँ पे, तो जो हमारा फिक्स्ड या हैंड सिग्नल है वो विजिबल नहीं हो पाएगा लोको पायलट को। विजिबल नहीं होगा तो फिर हमारे पास ऑप्शन क्या बचता है, साउंड। तो जो एक्सप्लोजिव होगा उसकी वजह से लाउड साउंड आएगा, तो वो क्या हो जाएगा, अवेयर हो जाएगा उस चीज़ से। फिर आगे और थोड़ा सा इसमें देखते हैं, तो जैसे पिक्चर्स में आपको दिखा रहे हैं कि कैसे लगाते हैं, तो ट्रैक में लगाया होता है ये, ठीक है। कैसे लगाते हैं इसको अभी देखिए, तो क्योंकि ये बहुत ज़्यादा साउंड जो होता है, साउंड जनरेट करता है, जिसकी वजह से क्या होता है ड्राइवर की अटेंशन हो जाती है, है ना, वो अवेयर हो जाता है उस पर्टिकुलर सिचुएशन के लिए कि हाँ स्टेशन आने वाला है। फिर सेफ्टी पॉइंट ऑफ व्यू से क्या होता है, बहुत ज़्यादा क्वांटिटी में इसमें एक्सप्लोजिव नहीं डाला जाता है। एटलीस्ट क्या होता है, मिनिमम हम 400 टू 500 मीटर के डिस्टेंस पे, जैसे हमारा कोई एक स्टेशन है, रेलवे स्टेशन है, उससे कुछ डिस्टेंस पे, कुछ डिस्टेंस मतलब 400 टू 500 मीटर, जो भी डेस्टिनेशन पॉइंट है उसके 400 से 5 मीटर के डिस्टेंस पे वहाँ पे हम वो एक्सप्लोजिव को ट्रेन का जो हमारा जो ट्रैक होगा वहाँ पे लगा देंगे।
तो क्या होगा, ये 400 टू 500 का एक्सटेंट हमने क्यों रखा है कि उस जैसे वो एक्सप्लोड हो तो ड्राइवर क्या हो, अवेयर हो जाए, है ना, उसका रिएक्शन टाइम आएगा तो वो उस ट्रेन को कंट्रोल करेगा। मतलब यदि रोकना होगा तो उसकी ट्रेन स्पीड को कंट्रोल करके ताकि स्टेशन के पॉइंट पे जाके वो रुक जाए ट्रेन, है ना, ऐसा होगा। क्योंकि स्टेशन के पॉइंट के पास वहाँ पे हमारा सिग्नल लगा होगा बट उसको दिखाई नहीं देगा, इधर भी लगा होगा पर वो भी दिखाई नहीं देगा क्योंकि वेदर ऐसा है। तो वो एक्सप्लोजिव के साउंड की वजह से वो अवेयर हो जाएगा उस चीज़ से और तुरंत एक्शन ले लेगा उस चीज़ पे, है ना। तो इसलिए हम एक्सप्लोजिव का यूज़ करते हैं, क्लिप्स की हेल्प से ये लगाए जाते हैं, ठीक है। बहुत बार ऐसे जैसे हम मैं बार बार स्टेशन बोल रही हूँ तो एक तरह से होम signals भी होता है, आगे हम देखेंगे कि होम signals क्या होते हैं, एंट्री एग्जिट ये सारी चीज़ें क्या होती है। देन नेक्स्ट आता है हैंड signals. हैंड signals में जो कि मैनुअली ऑपरेट किए जाते हैं, जैसे आपको पिक्चर्स में दिखाई दे रहा है, साइड में जो पिक्चर लगी है उसमें क्या है कि कोई एक पर्सन है जो कि हाथ में ग्रीन और रेड कलर का जो होता है फ्लैग लेके खड़ा होता है, ठीक है। तो हमने पहले बहुत जैसे देखे होंगे मूवीज़ वगैरह में देखा होगा कि जब ट्रेन गुजरती है तो फट से दौड़ के कोई स्टेशन मास्टर या कोई भी ऑथराइज पर्सन जो आता है और फिर हरी झंडी और नीली या हरी या लाल झंडी दिखाता है। वैसे वहाँ से ट्रेन का जो इंजन होता है वहाँ से वो पायलट भी ऐसे दिखाता है झंडी, है ना। तो ये भी एक तरह का सिग्नल है जिसको कि मैनुअली ऑपरेट किया जाता है, ठीक है। हैंड्स के थ्रू ऑपरेट किया जाता है या फिर वुडन का जो एक हमारा वुडन की होगा उसके अंदर उस फ्लैग को लगा के फिर दिखाया जाएगा। तो यहाँ पे क्या होता है, जो उस पर्टिकुलर स्टेशन पे जो गार्ड होता है, स्टेशन मास्टर होता है, कैबिन मैन होगा, कोई भी ऑथराइज्ड पर्सन होगा, उसकी रिस्पॉन्सिबिलिटी होगी कि जो भी ट्रेन आएगी उसको आपको ऐसे फ्लैग देना है। अब इसका मतलब क्या होता है कि स्टेशन पे कोई ट्रेन आ रही है तो स्टेशन, जैसे कोई स्टेशन है तो वहाँ पे क्या होता है, स्पीड कम तो नहीं होती बट हाँ अ, मतलब जो मेंटेन होती है वही होती है। अब वो फ्लैग इसलिए देखते हैं कि फ्लैग दिखाया आपने, ग्रीन फ्लैग दिखाया, इसका मतलब कि हाँ आप जा सकते हो, आगे का पाथ सही है, ठीक है। यदि वो रेड सिग्नल दिखाता है इट मीन्स कोई प्रॉब्लम है, या तो स्टेशन पे कोई प्रॉब्लम है या आगे के पाथ पे कोई प्रॉब्लम है, तो आपको क्या करना पड़ेगा, ट्रेन को कंट्रोल करना पड़ेगा या प्रिकॉशंस लेने पड़ेंगे, स्पीड कम करनी पड़ेगी या फिर रोकना पड़ सकता है, अलग अलग सिचुएशंस हो सकती है। तो इसका मतलब ये है। फिर जो ट्रेन में से जो दिखा रहा है, ट्रेन में से जो लोको पायलट या जो दिखा रहे हैं, जो ऑथराइज पर्सन वहाँ से जो झंडी दिखा रहे हैं, उनका कहने का मतलब भी है कि ऑल इज़ ओके, मतलब पीछे वाला ट्रैक भी सही है और ट्रेन में भी सब कुछ सही है, ठीक है। तो ये एक तरह से सिग्नल हो गया दोनों के लिए। फिर नेक्स्ट में आता है हमारे पास कि कैसे, है ना, जो फिक्स्ड सिग्नल होगा, जो थर्ड वन आता है हमारे पास, है ना, थर्ड सिग्नल आता है फिक्स्ड सिग्नल। तो फिक्स्ड सिग्नल में क्या होता है कि जो नाइट टाइम में होता है, है ना, मतलब जहाँ पे कि हर बार कोई मैनुअल मैनुअली वहाँ पे ऑपरेशन नहीं दे सकता या फिर हमारा डेटोनेटिंग नहीं हो रहा है, तो रात के टाइम पे क्या होगा, रात के टाइम के लिए लैंप यूज़ किए जाते थे, पुराने टाइम पे लैंप यूज़ किए जाते थे, जिसमें कि एक मूवेबल ग्लास प्लेट्स होती है कि जो कि ग्रीन और रेड कलर दिखाती है और येलो कलर दिखाती है, है ना। तो इनका मतलब क्या होता है, इतना सिग्निफिकेंस क्या है, तो वहाँ पे क्या होता है, रेड फ्लैग या जो लाइट होती है वो इंडिकेट करती है स्टॉप का साइन कि आपको रुकना है, जैसे हमारे ट्रैफिक में होता है। सेकंड जो हमारा ग्रीन फ्लैग या ग्रीन लाइट होगी वो आपको बोलेगा प्रोसीड, है ना, कि आप जा सकते हो। येलो लाइट या येलो फ्लैग यदि दिखाते हैं इसका मतलब क्या है, आप प्रोसीड कर सकते हो बट प्रिकॉशंस के साथ, है ना, कॉशनली प्रोसीड आप कर सकते हो। तो ये होता है यदि नाइट टाइम में, है ना, नाइट टाइम में लैंप का यूज़ किया जाता था। आज के टाइम में लैंप यूज़ नहीं किया जाता है। आज के टाइम पे क्या यूज़ किए जाते हैं, लाइट्स यूज़ किए जाते हैं, ठीक है, लाइट्स ही यूज़ किए जाते हैं। जैसे आप सिग्नल पे देखोगे ना तो green, yellow and red colour का जो हमारा सिग्नल पे लाइट लगा होता है। हाईवे ट्रैफिक्स में भी signals में इस टाइप के लाइट्स लगे होते हैं, तो ऐसे railways में भी होते हैं। तो यहाँ पे देखिए आप पिक्चर्स में हम देख रहे हैं, हमें एक तो कॉर्नर में देखिए वो लैंप लेके कोई एक खड़ा हुआ है, स्टेशन मास्टर जो भी ऑथराइज्ड पर्सन है वो है। फिर यहाँ पे हमें लाइट्स का कुछ एक रिफ्लेक्शन भी दिख रहा है। यहाँ पे मैनुअली ऑपरेशन के लिए देखिए फ्लैग, फ्लैग दिखा रहे हैं उसको, है ना, कि फ्लैग दिखा रहे हैं signals के लिए। Then functional characteristics, functional characteristics की बेसिस पे हो गया हमारे पास पांच टाइप से टोटल हम इनको बोल सकते हैं। तो स्टॉप और semaphore signal, warner signals, shunting signals, coloured light signals. अब हर एक सिग्नल का अलग एक फंक्शन है, एक प्रोसेस है। तो यहाँ पे हम आगे पिक्चर्स की हेल्प से देखेंगे। तो सबसे पहले आप देखिए स्टॉप और signals क्या होता है, तो इसको नहीं देखेंगे, डायग्राम से देखिए कि क्या होता है। तो जो स्टॉप और सेमाफोर सिग्नल है ये क्या पहले के टाइम पे यूज़ किया जाता था, आज भी बहुत सी जगह पे आपको देखने को मिलेगा। एक वर्टिकल पोस्ट होता है जिस पे कि एक आर्म लगा होता है जो कि रेड कलर का होता है, उसमें एक वाइट कलर की स्ट्रिप होती है, ठीक है। पहले तो क्या होता था कि एक ही होता था, आज के टाइम पे दो या तीन उसमें आर्म्स लगे होते हैं, तो सभी का अलग-अलग फंक्शन होता है उसमें। यदि हम सिंगल आर्म की बात करें तो सिंगल आर्म में यदि हमारा ऐसे हॉरिजॉन्टल है, वो आर्म हॉरिजॉन्टल है, इसका मतलब क्या है, स्टॉप की पोजीशन में कि आप आगे नहीं जा सकते। फिर यदि वही आर्म बॉटम मतलब नीचे थर्ड क्वाड्रेंट में आ जाता है, थर्ड क्वाड्रेंट में यदि वो रहता है, इसका मतलब क्या है, आप आगे जा सकते हो, आप आगे जा सकते हो प्रिकॉशंस के साथ, है ना, मतलब आप आगे जा सकते हो। फिर आगे जैसे कि जैसे हमारे ऊपर देखो हमने तीन इमेजेस में लगा के रखे हैं जिसमें कि दो दो आर्म्स लगे हुए हैं। तो फर्स्ट पोजीशन क्या है, जहाँ पे कि दोनों आर्म्स जो हैं हॉरिजॉन्टल पोजीशन में है, इसका मतलब क्या, स्टॉप, आप आगे नहीं जा सकते ट्रेन को लेके, ठीक है। सेकंड पोजीशन क्या दिखा रही है कि जो फर्स्ट वाला जो आर्म है वो थर्ड क्वाड्रेंट में और सेकंड वाला जो आर्म है वो हॉरिजॉन्टल पोजीशन है, इसका मतलब क्या, आप आगे जा सकते हो बट कॉशनरी मेजर्स के साथ आप आगे जा सकते हो।
फिर थर्ड वाला जो सिग्नल है वो क्या है, उसमें दोनों आर्म्स थर्ड क्वाड्रेंट में, इसका मतलब जो वे है वो क्लियर है, कोई प्रॉब्लम नहीं है, ठीक है, आप क्लियरली आगे जा सकते हो। वही चीज़ नीचे भी दिखाई गई है कि यदि तीन आर्म्स भी होंगे, है ना, टू डिस्टिंक्ट आर्म्स के साथ जो पहले के टाइम पे यूज़ किया जाता था, तो क्या होगा। फिर नंबर ऑफ़ आर्म्स यदि हम यूज़ कर रहे हैं या फिर नंबर ऑफ़ पोल्स के साथ इनको यूज़ कर रहे हैं, जैसे दो या तीन पोल्स के साथ आपने दो दो आर्म वाले लगा दिए, तो वो कहाँ पे होते हैं, जब कि आपका जो ट्रैक है सिर्फ उसके साथ लूप ट्रैक्स भी हैं, ब्रांच ट्रैक्स भी लगे उस पर्टिकुलर जंक्शन जंक्शन पे, सीधा सा हम बोले जंक्शन पे यदि है, तो वहाँ पे आइडेंटिफाई करने के लिए क्या होता है, फिर पोल की हाइट को थोड़ा वेरी करा दिया जा सकता है। जैसे मेन मेन ट्रैक है तो मेन ट्रैक का जो सिग्नल आप दोगे तो उसका जो पोल होगा उसकी हाइट थोड़ी ज़्यादा होगी, ताकि जो लोको पायलट है वो आइडेंटिफाई कर पाए कि हाँ कौन सा वाला पोल मुझे देखना है। फिर ब्रांच ट्रैक के लिए थोड़ा डिफरेंट, लूप ट्रैक के लिए, ऐसे करके स्टेशन पे बहुत सारा हम इसको चेंजेस कर सकते हैं। नेक्स्ट देखते हैं हम कि इसका क्या होता है, है ना। इसका टेबल हमने देखा है, ऑपरेटिंग टाइम वगैरह क्या होता है, तो ये पूरे टेबल में हमें दिखाया गया है कि जैसे फर्स्ट में हम देखें डे टाइम, ऑपरेटिंग टाइम क्या आता है, डे टाइम। डे टाइम में क्या होगा, पोजीशन ऑफ आर्म कैसी होगी, फर्स्ट वाला जो आर्म रहेगा, हम दो आर्म वाले की बात करें, फर्स्ट वाला जो आर्म रहेगा वो होगा हॉरिजॉन्टल एंड सेकंड वाला होगा inclined arm about forty to sixty degree, forty to sixty degree वो इंक्लाइंड होगा। थर्ड क्वाड्रेंट की बात करें इसका मतलब हम, ठीक है। पोजीशन ऑफ सिग्नल मतलब क्या, ऑन पोजीशन हॉरिजॉन्टल आर्म मतलब ऑन पोजीशन एंड इंक्लाइंड मतलब ऑफ पोजीशन। इंडिकेशन क्या दे रहा है वो, स्टॉप एंड प्रोसीड, ठीक है। मतलब यहाँ पे कंफ्यूज नहीं होना है। पोजीशन ऑफ सिग्नल यदि हॉरिजॉन्टल होता है मतलब सिग्नल ऑन है और वो इंडिकेट क्या कर रहा है कि आप आगे नहीं जा सकते, हॉरिजॉन्टल पोजीशन है तो सिग्नल ऑन है और आप आगे नहीं जा सकते। फिर यदि वो थर्ड क्वाड्रेंट में है इसका मतलब क्या, सिग्नल ऑफ है मतलब आप आगे प्रोसीड कर सकते हो, ठीक है। आज के टाइम पे क्या होता है ना, ग्रीन रेड और येलो लाइट हमें दिख जाती है तो हम समझ जाते हैं रेड लाइट चल रही है इसका मतलब आप आगे नहीं जा सकते, ग्रीन लाइट जल रहा है इसका मतलब आप आगे जा सकते हो, येलो लाइट जल रहा है इसका मतलब आप प्रिकॉशंस के साथ, कॉशनरी मेजर्स के साथ आप आगे बढ़ सकते हो। वही चीज़ यहाँ पे हमें दिखा रहा है। सेकंड में हमारा आता है नाइट टाइम। नाइट टाइम पे क्या होगा, तो red light, green light, yellow lights रहेंगी वहाँ पे, तो कैसी कैसी पोजीशंस रहेगी ये हमने टेबल में पूरा स्पेसिफाई कर दिया है डे और नाइट टाइम के लिए, ठीक है। तो टेबल की हेल्प से भी हम इस चीज़ को समझ सकते हैं, यहाँ पे सारा फिगर्स की हेल्प से भी दिखाया गया है, ठीक है। तो ये दो, ये जो होता है पोल हमारा सेमाफोर जो सिग्नल होता है ऑपरेटेड या सेमी ऑपरेटेड, वायर ऑपरेटेड जो होता है, इसमें क्या होता है, या तो वायर्स के थ्रू इसको ऑपरेट करेंगे, है ना, कुछ एक हमारा काउंटर वेट वगैरह लगा होता है जिसकी हेल्प से इसको हम मूव कराते हैं, ठीक है, जिसको हम इससे ऑपरेट करते हैं। फिर नेक्स्ट आता है हमारे पास वार्नर सिग्नल, है ना। वार्नर सिग्नल क्या होता है, सेमाफोर signals के साथ ही जो एंट्रेंस होता है किसी भी स्टेशन का, माना कि हमारा कोई स्टेशन है वहाँ पे एंट्रेंस, तो तुरंत क्या होता है ना, स्टेशन से कुछ डिस्टेंस पे लगाया जाता है वो signal, ताकि जब ट्रेन आए तो ट्रेन का जो लोको पायलट है वो सिग्नल देखे एंड उसको पता चले कि हाँ अब स्टेशन आने वाला है, तो उसे ट्रेन की स्पीड कंट्रोल करना है। तो एक तरह से इसको हम होम सिग्नल भी बोल सकते हैं, वो वार्नर सिग्नल भी बोल सकते हैं, ठीक है। तो वार्नर सिग्नल क्या होता है, कॉम्बिनेशन होता है, है ना, वार्नर signals के साथ सेमाफोर सिग्नल और वार्नर signals कॉम्बिनेशन होता है। जैसे हम पीछे देख रहे थे ना, हमने दो दो देखे थे पोल के साथ, वही चीज़ है। तो ऊपर वाला जो आर्म होता है वो होता है हमारा सेमाफोर सिग्नल, और नीचे वाला जो आर्म होता है जिसमें कि एक नॉच बनी होती है वी, वो होता है हमारे पास वार्नर सिग्नल, ठीक है। सेमी पोस्ट में लगाया जाता है और कितने डिस्टेंस पे होता है, जो सेमाफोर सिग्नल होता है इससे 1.8 टू 2.1 मीटर जो होता है नीचे लगा होता है। नेक्स्ट आता है शंटिंग signals या फिर ग्राउंड signals जिनको बोलते हैं। ये हमारे स्टेशंस या यार्ड्स के पास जो लगे होते हैं, इसलिए इन्हें शंटिंग signals बोलते हैं, ट्रैक को चेक करने के लिए, ठीक है। तो वहाँ पे हमारे पास होता है क्या, एक शेप जो होता है सर्कुलर डिस्क होती है जिसके ऊपर रेड बैंड लगा होता है वाइट बैकग्राउंड के साथ। पहले जो यूज़ होता था, आज के टाइम पे कुछ और जो हमारे लाइट्स के थ्रू जो ऑटोमेटिक signals वगैरह यूज़ होने लगे हैं। इस डिस्क को क्या कर सकते हैं हम, वर्टिकल प्लेन में रिवॉल्व करा सकते हैं। कैसे, जो लीवर आर्म होता है उसको पुल करके, हाथों के द्वारा हम पुल करके इसको मूव रिवॉल्व करा सकते हैं प्लेन, वर्टिकल प्लेन में। जैसे ये अभी यूज़ हो रहा है, अभी के टाइम पे आपको ऐसे वाले शंटिंग signals देखने को मिलेंगे, है ना। अब जैसे ये बाजू वाली लेफ्ट साइड पे जो एक इमेज है उसमें आप देखेंगे आपको एक आर्म दिख रहा है, उसमें भी रेड आर्म है, वाइट कलर की स्ट्रिप लगी हुई है। और जैसे हमने सेमाफोर और वार्नर signals में देखा था वैसे ही कुछ यहाँ पे भी है, है ना, लीवर्स वगैरह एक वर्किंग प्रोसेस है उसकी। फिर देखिए उसका क्या इंडिकेट करता है वो डिस्क, है ना। तो following indications are given by disc और शंटिंग signals कौन से रहते हैं। तो फर्स्ट जो होता है when the red band of disc in horizontal position, ठीक है, जब वो हॉरिजॉन्टल पोजीशन में होगा और रेड लाइट जलेगा, नाइट के टाइम की बात करें, रेड लाइट रहेगा, डे टाइम में तो लाइट जलेगा आपको दिखेगा, है ना, नाइट में भी रेड लाइट जलेगा तो वो इंडिकेट कर रहा है स्टॉप की पोजीशन। फिर यदि इंक्लाइंड पोजीशन में है, रेड बैंड जो है इंक्लाइंड पोजीशन में है या फिर ग्रीन लाइट दिखा रहा है, तो क्या हो गया, प्रोसीड की पोजीशन। मतलब यहाँ पे दोनों चीज़ें हैं। यदि हमारे पास, यदि हमारे पास ऑटोमेटिक वाला है जिसमें कि लाइट सिस्टम है तो उसमें रेड लाइट है तो स्टॉप, ग्रीन लाइट है तो प्रोसीड। और यदि हमारे पास ऑटोमेटिक सिस्टम वाला नहीं है तो फिर क्या है, हमारे पास ऐसे आर्म वाला या डिस्क वाला है, तो उस केस में भी हमें यही देखना है कि यदि वो हॉरिजॉन्टल पोजीशन है तो स्टॉप है और इंक्लाइंड पोजीशन है इसका मतलब है कि प्रोसीड। कलर लाइट सिस्टम में जब क्या होगा, रेड होगा तो स्टॉप की पोजीशन होगी, ग्रीन होगा तो प्रोसीड की पोजीशन होगी। बहुत बार उसके साथ एक एम्बर लाइट भी होता है या फिर येलो लाइट आप बोल सकते हो, तो वो होता है कॉशनरी मेजर्स के लिए, ठीक है, प्रोसीड विथ कॉशन ये दिखाता है। फिर स्पेशल signals आते हैं, लास्ट में हमारे पास आते हैं स्पेशल signals. स्पेशल signals में आते हैं repeater signals, calling signal, routing signal, point indicator, modified lower quadrant semaphore signals.
इतने टाइप के स्पेशल टाइप के signals आते हैं। आज हमने वही देखा कि सिग्नल की ज़रूरत क्यों होती है, कितने टाइप के होते हैं, क्या-क्या उनका फंक्शन होता है, कैसे ऑपरेट करते हैं वो, ये सारी चीज़ें हमने देख ली। ठीक है, होप आप लोगों को आज का ये वीडियो समझ में आया होगा। कमेंट बॉक्स में आप कमेंट ज़रूर डालिएगा कि आपका क्या रिस्पॉन्स है इस वीडियो को देखते हैं। तो फर्दर हम इस वीडियो से रिलेटेड और कुछ भी डालेंगे। अब जैसे हमने अभी रेलवे के signals के बारे में बात करी, तो हम आगे चल के जो है हाईवे में जो साइंस एंड signals होते हैं उनके बारे में भी वीडियो बनाएंगे। Thank you.